Hello everyone, welcome to School Diaries. आज करते हैं क्लास टू के Hindi vyakaran की पढ़ाई। ये है Hindi के व्याकरण की बुक। बुक का नाम है vyakaran vatika। ओके, तो चलिए अब इसके पार्ट देखते हैं। तो चलिए आज करते हैं पार्ट एक, जिसका नाम है हमारी भाषा। सो देखिए, भाषा क्या है, मतलब लैंग्वेज, जिसके थ्रू हम एक दूसरे तक अपनी बात पहुंचाते हैं या फिर हम एक दूसरे की बात को समझ पाते हैं जिसके थ्रू, है ना, वही है भाषा। अब यहाँ पे दिया है भाषा और संकेत। संकेत मतलब वो सारे सिग्नल्स, ज़रूरी नहीं है कि कोई बोले और हम समझे, हम कहीं पर देख कर भी चीज़ों को समझ सकते हैं, कुछ इशारों से भी हम बात को समझ सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे कुछ संकेत दिए हैं जो कि हमें पता है। देखिए, जैसे जब आप ट्रैफिक लाइट्स देखते हो तो जहाँ पर जब लाल बत्ती जलती है तो उसका मतलब क्या है, हमारी गाड़ी को रुक जाना है, है ना। और पीली बत्ती का मतलब अब तैयार हो जाना है दोबारा चलने के लिए। और हरी बत्ती का मतलब क्या है, अब आगे बढ़ो, मतलब अब चलना शुरू करो, मतलब कार गाड़ी चलनी शुरू हो जाती है, है ना। तो ये कुछ संकेत है जिससे हमें बातों का पता चलता है। और उसी तरीके से आपने बहुत बार ऐसे ऐसे साइंस भी देखे होंगे, ऐसे चिन्ह भी आपने देखे होंगे, है ना। तो इसके इन सारे चिन्हों का कुछ मतलब होता है। जब आप बाहर जाते हो तो आप देखा करिए कि ऐसे चिन्ह क्यों बने हैं और इसका मतलब क्या है। देखिए, अगर आप यहाँ पर ऐसा साइन आप कहीं पर देखोगे तो उसका मतलब, मतलब है हॉर्न ना बजाए, मतलब वहाँ पर आप बहुत ज़्यादा गाड़ी की आवाज़ नहीं कर सकते हॉर्न बजाने की। देन अगर ये साइन देखोगे इसका मतलब है कि आगे स्कूल है, क्योंकि एक स्कूल, एक बच्चा है जो बैग ले जा रहा है, तो इसका मतलब आगे स्कूल है, मतलब कहीं आसपास में स्कूल है, तो आपको अपनी गाड़ी धीरे चलानी है। और अगर ये साइन आप देखोगे तो उसका मतलब है जेब्रा क्रॉसिंग, वो तो आपको पता है ना, जहाँ से लोग, अ, सड़क को पार करते हैं, सड़क को, रोड को क्रॉस करते हैं, ठीक है। और अगर ये साइन देखोगे तो इसका मतलब है बाएं मुड़ो, क्योंकि इसका एरो बाएं तरफ जा रहा है, अगर उस तरफ जाएगा, है ना, तो उसका मतलब होगा दाएं मुड़ो, ठीक है। तो ऐसे कुछ साइंस भी आप रोड पे देखोगे तो आपको पता होगा कि ये सब हमें कुछ बताते हैं, ठीक है, इशारे देते हैं हमें। अब देखिए यहाँ पे कुछ और दिया है, जब हम हाथों से इस तरीके से वी दिखाते हैं तो उसका मतलब क्या है, विक्ट्री, मतलब मैं जीत गई। जब कोई जीत जाता है, कुछ सक्सेस हो जाता है, तब हम ये वाले इशारे में लोगों को बताते हैं कि मैं जीत गई, सक्सेस का साइन है, ठीक है। और ये देखिए एक रेलवे स्टेशन का पिक्चर है, यहाँ पे ये जो स्टेशन मास्टर है वो क्या कर रहा है, हरा झंडा फहरा रहा है। अगर वो हरा झंडा दिखाएगा तो उसका मतलब है कि गाड़ी चलना शुरू कर सकती है, ठीक है। तो गाड़ी के चलने का साइन है ये। और देखिए यहाँ पे अंपायर क्या कर रहा है, अपना एक हाथ उठाकर, एक उंगली उठाकर दिखा रहा है, उसका मतलब है कि जो भी खेल रहा था ना वो आउट हो गया, ठीक है। तो क्रिकेट में ये इस तरीके से दिखाते हैं कि आउट हो गया। तो ये सारे कुछ संकेत हैं जो हमें समझना है, जो हम अपने चारों तरफ देखेंगे आगे भी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखिए ये आपका पार्ट वन है जिसका नाम है भाषा। अभी देखिए भाषा यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, एक एक टीचर है जो बच्चों को पढ़ा रही है और बच्चे जो है उसे देखकर पढ़ रहे हैं और समझ भी रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर भी एक कम्युनिकेशन हो रहा है, मैम कुछ बता रही है और बच्चे समझ रहे हैं। अगर कोई भाषा नहीं होती तो फिर कोई बोलता कैसे और दूसरा जो बैठा है वो समझता कैसे, है ना। तो भाषा का होना बहुत ज़रूरी है। और भाषा को देखो हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं। एक तो हम बोलते हैं, है ना, भाषा को हम बोलकर यूज़ कर सकते हैं, यानी आपकी जो भी भाषा हो या फिर हिंदी हो, इंग्लिश हो, जो भी हो, है ना, तो हम बोलते हैं भाषा में। फिर क्या करते हैं, सुनते हैं। अगर कोई उस भाषा में कुछ बोल रहा है तो हम उस भाषा को सुनते भी हैं, ठीक है। और फिर कोई लिखता है भाषा में, भाषा में ही हम बात को लिखते हैं, है ना, या फिर आप हिंदी में लिखते हो या इंग्लिश में लिखते हो तो लिखते भी हम भाषा में हैं और पढ़ते भी हम भाषा में हैं, ठीक है। तो ये चार चीज़ें हैं जो हम अपने भाषा में यूज़ करते हैं। क्या तो क्या क्या करते हैं भाषा में, हम बोलते हैं, सुनते हैं, लिखते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं, ठीक है, यानी हम कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। एक बोलता है, दूसरा समझता है। अगर भाषा नहीं हो तो हम एक दूसरे की बात नहीं समझ पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे भाषा के दो रूप दिए हैं। दो रूप क्या है, एक है मौखिक और दूसरा है लिखित। तो इसका मतलब क्या है, मौखिक मतलब जब हम ओरली बातें बताते हैं, यानी हम किसी से बात करते हैं मुंह से, मुंह से बात करना मौखिक, ठीक है। और दूसरा है लिखित, लिखित मतलब लिखकर बात को बताना। तो ये दो रूप हैं भाषा के, मौखिक और लिखित, ठीक है, ओरल और रिटन, ठीक है। इस तरीके से हम लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। मौखिक मतलब क्या है, जब हम बोलते सुनते हैं, कोई बोलता है कोई सुनता है, वो मौखिक भाषा हो रही है। और लिखित मतलब जब कोई लिखता है और कोई पढ़ता है, तो ये लिखित है, ठीक है। सो हमारी भाषा कौन सी है, हिंदी, है ना। हम सब हिंदी में ही पढ़ते हैं क्योंकि अभी हम हिंदी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो अभी हम कौन सी भाषा पढ़ रहे हैं, अभी हम हिंदी पढ़ रहे हैं। लेकिन जब इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ोगे तो वो लैंग्वेज इंग्लिश हो गई, है ना। तो इस तरीके से भाषा को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब ज़रूरी ही नहीं कि हमें हमेशा भाषा को पढ़ना, लिखना, बोलना, सुनना पड़ता है। हम इशारे से भी बातों को एक दूसरे से बता सकते हैं ना, एक्शन से, तो वो भी हम भाषा ही यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हैं और इसी के साथ ये पार्ट भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब इसके एक्सरसाइज देखिए। देखिए आपकी बारी, अब आपकी बारी है। नंबर वन, हम अपनी बात दूसरों तक कैसे पहुँचाते हैं। सो, कैसे आप पहुंचाओगे, आप मौखिक रूप से भी पहुंचा सकते हो और लिखित रूप से भी, मतलब आप बोलकर भी दूसरों को अपनी बात बता सकते हो या लिख कर भी अपनी बात दूसरों को बता सकते हो। उसके अलावा इशारे में भी आप एक दूसरे से बात कर सकते हो, ठीक है।
तो देन यहाँ पे देखिए कुछ संकेत दिए हैं, मतलब कुछ साइन दिए हैं, आपको लिखना है कि ये क्या है। तो देखा, ये हमने पार्ट में देखा था ना, यहाँ पे क्या लिखना है, मैं जीत गई, ये जीतने का साइन है। कोई जीत गया तो वो इस तरीके से एक्शन दिखा सकता है, मतलब वो जीत गया है। देन ये क्या है, आगे स्कूल है, है ना, ये जो बच्चा स्कूल बैग लेके जा रहा है इसका मतलब है आगे स्कूल है। और ये अंपायर क्या कर रहा है, आउट वाला एक्शन दिखा रहा है, आउट का साइन है ये, तो ये आउट आप यहाँ पे ऐसे लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए नंबर थ्री, ये अपनी बात कैसे कह रहे हैं। अभी आप यहाँ पे देखिए पिक्चर में, ये जो फर्स्ट पिक्चर है ना, ये बात, ये बच्चे यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अपनी बात, अपनी बात एक दूसरे से कैसे कह रहे हैं। क्या वो लिख रहे हैं यहाँ बैठ के? नहीं। क्या वो इशारे कर रहे हैं? नहीं, वो लोग बात कर रहे हैं। ये चार लोग जो है बात कर रहे हैं, तो सो ये कैसे बता रहे हैं अपनी बात, बोलकर, ठीक है। तो ये बोलकर अपनी बात बता रहे हैं, इशारे से नहीं बता रहे, ना ही लिखकर बता रहे हैं, ठीक है। पर यहाँ पे ये लड़की क्या कर रही है, देखिए ये लिख रही है, तो यहाँ पर आप लिख कर पर टिक लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से करेंगे। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी भाषा में अपना और अपने मित्र का नाम लिखना है, ठीक है। तो ये आप अपनी भाषा यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं हिंदी। अगर आपको अपनी मदर टंग आती है तो अपना नाम और अपने मित्र का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। यही हमारा पहला पार्ट है, भाषा। एक लैंग्वेज क्यों ज़रूरी है, लैंग्वेज को समझना क्यों ज़रूरी है, नहीं तो हम एक दूसरे से कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएंगे, एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, बातें नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए भाषा हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। सो यही आपका पार्ट था। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।